तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन stocks के बारे में जिनमें अगर आप देखें तो ऊपरी स्तरों से अच्छी खासी गिरावट हमको देखने को मिल रही है। तो अब यहाँ पर क्वेश्चन आता है कि हमारी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, क्या हमको इसमें और बाय करना चाहिए, सेल करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए। तो इस वीडियो में दोस्तों आपको मैं डिटेल जानकारी देने वाला हूँ तीनों stocks के रिगार्डिंग क्या होनी चाहिए हमारी स्ट्रेटेजी, और कुछ दोस्तों अपडेट्स हैं वो भी आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों Balaji amines की। अमाइन सेक्टर की दोस्तों बेहतरीन कंपनी है, डुओपोली है और बहुत ही अच्छा दोस्तों इसका भी जो है मुझे लगता है पोटेंशियल है फ्यूचर में ग्रो होने का। आप कह सकते हैं कि मतलब अमाइन सेक्टर की बर्जर पेंट्स आप इसको कह सकते हैं, मतलब इतनी अच्छी कंपनी है ये। अब यहाँ पर दोस्तों ऊपरी स्तरों से आप देखें तो 32% करेक्ट हो चुका है, तो यहाँ पर एक शानदार अपॉर्चुनिटी मुझे लग रहा है कि बन रही है। लॉन्ग टर्म अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो यहाँ पर थोड़ा बहुत इन्वेस्ट करके आप चल सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों ऐसा नहीं है कि इसमें मैं आपको पहली बार बोल रहा हूँ कि बाय कीजिए। इस स्टॉक को मैंने आपको पहले भी रिकमेंड किया है ढाई हज़ार के आसपास। अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो देखिए करीब पाँच महीने पहले हमने दोस्तों ये वीडियो बनाया था और इसको हमने बात करी थी Balaji amines के बारे में, और अगले दो साल में हमने बात करी थी इसमें अच्छा जो है हमको रिटर्न देखने को मिल सकता है। विद फैक्ट्स एंड फिगर यहाँ पर बात करी थी, कंपनी के एक्सपेंशन प्लान्स यहाँ पर मैंने आपको बताए थे और सारे दोस्तों हमको ये जो चीज़ें हैं पाँच छः महीने में ही पूरी होती हुई देखने को मिली, ठीक है। उसके बाद एक वीडियो मैंने आई थिंक करीब थ्री थाउजेंड के लेवल के आसपास भी बनाया था, फिर हमने यहाँ बात करी थी। उसके बाद दोस्तों मैंने क्लियर कट मना कर दिया था आपको जब ये ब्रेकआउट हुआ था, और उसके बाद मतलब अनयूजुअल रनअप हुआ था, तब हमने यहाँ पर बात करी थी कि यहाँ पर हमको कॉशियस रहने की ज़रूरत है। जैसे कि मैं हर वीडियो में और हर कंपनी में जब भी ऐसा रनअप देखने को मिलता है मैं आपको क्लियर कट मना कर देता हूँ दोस्तों वहाँ पर कि बाय मत कीजिए, थोड़ा वेट कीजिए, या तो प्राइस करेक्शन होगा या टाइम करेक्शन होगा। तो इसमें हमको प्राइस करेक्शन देखने को मिला है, तो डेफिनेटली रीजंस प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली इतने हाई लेवल्स पे। और दूसरा दोस्तों ये जो रीज़न है वो है कंपनी के नंबर्स। तो कंपनी के Q2 के नंबर्स अभी हाल ही में हमको आते हुए देखने को मिले, तो नंबर्स जो है मार्जिन फ्रंट्स पे थोड़ा इनको प्रेशर देखने को मिला। तो आप देख सकते हैं Q2 के नंबर्स Balaji amines के, हालांकि इनकी जो रेवेन्यू था अच्छा खासा ग्रो हुआ 55% से, पैट अगर आप देखें 46% से ग्रो हुआ, लेकिन एबिटा मार्जिन अगर आप देखें तो कमजोर नजर आए थोड़े, ठीक है। 25.49 से गिर के हो चुके हैं twenty three point three, twenty three, two three percent, because यहाँ पर रॉ मटेरियल जो इनपुट कॉस्ट थी इनकी वजह से दोस्तों इनका जो रॉ मटेरियल इन्फ्लेशन था उसकी वजह से इनके जो है मार्जिन्स में प्रेशर देखने को मिला। जैसे कि हमने जितनी भी केमिकल कंपनीज हैं उनमें हमको देखने को मिल रहा है, ज़्यादातर कमोडिटीज़ आप देखेंगे तो काफ़ी इन्फ्लेटेड हो चुके हैं, जिसकी वजह से नंबर्स में हमको प्रेशर देखने को मिल रहा है। चाहे हम पेंट्स कंपनी की बात करें या फिर केमिकल की बात करें या फिर एफएमसीजी की बात करें, तो डेफिनेटली रॉ मटेरियल की कॉस्ट बढ़ चुकी है, इसकी वजह से नंबर्स में प्रेशर देखने को मिल रहा है। लेकिन ये जो प्रेशर आया दोस्तों ये शॉर्ट टर्म प्रेशर है, लॉन्ग टर्म में ये हमको वापस से रिजॉल्व होता हुआ देखने को मिलेगा और ये स्टॉक हमको ऊपर जाते हुए देखने को मिलेगा, क्योंकि डिमांड दोस्तों इनकी काफ़ी हमको अच्छी देखने को मिलेगी। अगर मैं आपको यहाँ पर बताऊँ क्या कहना है राम रेड्डी जी का, जो इनके मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, उनका कहना है कि रॉ मटेरियल प्राइसेस की वजह से थोड़ा बहुत यहाँ पर इनको इंपैक्ट देखने को मिला मार्जिन्स में, लेकिन आने वाले थोड़े समय में दोस्तों ये बोल रहे हैं कि they will pass on the increase in cost prices to end customers. तो एंड कस्टमर्स भी पास ऑन कर देंगे, क्योंकि यहाँ पर दो ही कंपनीज हैं, अल्काइल अमाइंस और Balaji amines, डुओपोली है, तो डिमांड अमाइंस की जो है काफ़ी सेक्टर्स में हमको देखने को मिलती है, चाहे हम इस पर जो है हम एग्रो की बात करें या फिर फार्मा की बात करें, एफएमसीजी की बात करें या फिर दूसरे जो यू नो सेक्टर्स हैं, जैसे कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ डाइज एंड पिगमेंट्स या कि एक्सप्लोजिव की, हर जगह अमाइंस का हमको डेली लाइफ में यूज़ होता हुआ देखने को मिलता है। तो डिमांड काफ़ी अच्छी रहने वाली है फ्यूचर में भी, और साथ ही साथ जो इनके एक्सपेंशन प्लान्स है वो भी काफ़ी बेहतरीन है, जैसे कि मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, जहाँ पर ये एसिटोनाइट्राइल प्लांट दोस्तों अपना यहाँ पर जो कैपेसिटी को बढ़ाने वाले हैं विद डिफरेंट टेक्नोलॉजी, जैसे कि मैंने पिछली बार बताया था आपको, एक डिफरेंट टेक्नोलॉजी से दोस्तों अपनी ये एसिटोनाइट्राइल प्लांट की जो है कैपेसिटी बढ़ाने वाले हैं। एक अपनी जो ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट है इनका, वहाँ पर दोस्तों ये एफ वाई ट्वेंटी थ्री में इनका कमीशन हो जाएगा, और साथ ही साथ जो है डी बॉटल नेकिंग एक्सरसाइज भी ये करने वाले हैं, बिकॉज एसिटिक एसिड की जो प्राइसेस हैं वो हाई हो चुकी है, जिसकी वजह से इनको एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है to undertake the low pending activity of debottlenecking of exercise of acetonitrile plant. तो ये सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। तो ये थोड़ा सा मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ ताकि आपको पता रहे कि फ्यूचर में कंपनी के जो हैं, जो ये जो मार्जिन्स है, ऑपरेटिंग मार्जिन्स वापस से हमको बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे, जैसे कि मैनेजमेंट ने बोला। देखिए, we expect operating margins to inch upwards in H two F Y twenty two, मतलब कि इस अगले आने वाले क्वार्टर्स में। तो यहाँ पर दोस्तों हम Balaji amines को बाय करके चल सकते हैं, हो सकता है और नीचे आ जाए, कोई कोई यहाँ पर दोस्तों देखिए यहाँ पर ऐसा मार्केट में कुछ भी यहाँ पर हो सकता है, पॉसिबिलिटीज परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन यहाँ पर कुछ भी हो सकते हैं, मार्केट में कुछ भी हो सकता है, स्टॉक प्राइस नीचे भी आ सकता है, ऊपर भी जा सकता है, लेकिन हमको टाइमिंग नहीं करना है, हमको देखना है कंपनी की जो है ग्रोथ कैसी है, अर्निंग विजिबिलिटी कैसी है, फ्यूचर के हिसाब से हमको अगर 32% करेक्शन पे मिल रहा है तो अभी भी मुझे लगता है यहाँ पर आप बाय कर सकते हैं। वैल्यूएशन इसके आप अट्रैक्टिव हो चुके हैं, मतलब इतने अट्रैक्टिव भी नहीं है, लेकिन हाँ यहाँ पर मार्जिन ऑफ सेफ्टी मुझे लग रहा है कि आती हुई देखने को मिल रही है, एक सपोर्ट पे अपने ये ट्रेड करा, तो यहाँ पर आप लमसम ना लगा के डेफिनेटली SIP वे में इन्वेस्ट करके चल सकते हैं Balaji amines में। तो ये हो गया पहला। दूसरा है दोस्तों वैभव ग्लोबल। वैभव ग्लोबल की बात करें तो ऊपरी स्तरों से ये स्टॉक 41% करेक्ट हो चुका है, मतलब खतरनाक दोस्तों इसमें गिरावट आ चुकी है ऊपरी स्तरों से। तो अब यहाँ पर क्वेश्चन आता है कि क्या इसमें किया जाए। तो हालांकि दोस्तों मैं इसमें खुद इन्वेस्टेड नहीं हूँ, मैं आपको पहले Disclaimer दे दूं, मेरे कुछ रीजंस हैं वो मैं आपको बताऊंगा क्यों मैं इन्वेस्टेड नहीं हूँ। और ऊपरी स्तरों से ये स्टॉक करेक्ट हो चुका है 41%, तो क्या हमको इसमें बाइंग करनी चाहिए या नहीं, उसके बारे में हम बात करेंगे। देखिए मैं ऐसा नहीं बोल रहा दोस्तों कंपनी खराब है, कंपनी बहुत ही अच्छी है, एक नीश बिजनेस से जुड़ी हुई कंपनी है। तो लेकिन अगर आप इन्वेस्टेड हैं तो इन्वेस्टेड रह सकते हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि कंपनी जो है एक अलग तरह का बिजनेस करती है और ग्रोइंग जो पोटेंशियल है काफ़ी अच्छा है।
मेरे कुछ दोस्तों पर्सनल रीज़न है जिसकी वजह से मैं यहाँ पर इग्नोर करता हूँ इसको, और काफ़ी मैं दोस्तों यहाँ पर आई थिंक मैंने इसका वीडियो भी नहीं बनाया अभी तक, लेकिन इस वीडियो में थोड़ी बहुत आपको मैं जानकारी दूंगा क्या आपको करना चाहिए। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं इनके नंबर्स थोड़े से यहाँ पर प्रेशर में देखने को मिले, जिसकी वजह से स्टॉक के प्राइस में हमको लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। और इस स्टॉक को हमने यहाँ पर आई थिंक मैंने कमेंट में किसी ने पूछा था मुझसे, तो मैंने आई थिंक इस लेवल के आसपास मना कर दिया था कि इसको बाय मत कीजिए, क्योंकि यहाँ पर कुछ रीजंस थे, वो मैं आपको बताता हूँ। चलिए सबसे पहले चलो नंबर्स की बात करते हैं। तो डेफिनेटली यहाँ पर जो है इनके मार्जिन्स में प्रेशर देखने को मिला है, बिकॉज यहाँ पर इन्होंने कुछ इन्वेस्टमेंट्स किए हैं, जो इनका जर्मनी का ऑपरेशन है जहाँ पर एक इनिशियल कॉस्ट लगती है, उसकी वजह से इनके मार्जिन फ्रंट पे प्रेशर देखने को मिला है। साथ ही साथ जो, अ, ये जो लॉजिस्टिक कॉस्ट है उसकी वजह से भी इनको प्रेशर देखने को मिला है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों अच्छी चीज़ें हैं, कुछ इन्होंने नए ब्रांड्स लॉन्च किए हैं, जैसे कि टैमसी एक फीमेल अपैरल ब्रांड है, रेशल गैली एक ज्वेलरी ब्रांड है, स्ट्रॉन्ग रिटर्न रेशोज हैं कंपनी के ट्रेलिंग 12 मंथ के बेसिस पे। और साथ ही साथ इन्होंने रिसेंटली जयपुर में भी अपनी एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट यहाँ पर लगाई है, ठीक है। ये भी कई सारी अच्छी चीज़ें हैं। कंपनी के दोस्तों मैं बिजनेस की बात करूं तो बिजनेस काफ़ी अच्छा है, एक नीश बिजनेस में ही कंपनी काम करती है, वर्टिकली इंटीग्रेटेड कंपनी है। Basically they manufacture and sell brands on digital and TV platform. UK and USA में इनको टीवी प्लेटफॉर्म्स हैं, टीवी चैनल्स हैं, ओमनी चैनल इनकी प्रेजेंस है। खुद का दोस्तों ये जो है ब्रांड्स बनाते हैं, तो एक वर्टिकली इंटीग्रेटेड कंपनी है जिसकी वजह से इनको दोस्तों मार्जिन्स में काफ़ी फ़ायदा इनको देखने को मिलता है। ग्रॉस मार्जिन काफ़ी अच्छे हैं कंपनी के। फैशन, ज्वेलरी और लाइफस्टाइल प्रोडक्ट्स में ये कंपनी काम करती है और इसकी वजह से मतलब इनमें मार्जिन अच्छा है, ठीक है। तो एक चीज़ ये हो गई। साथ ही साथ अगर मैं एक चीज़ दोस्तों यहाँ पर देखिए, कुछ अगर मैं आपको बताना चाहूँ, अ, यहाँ पर कुछ नेगेटिव, हालांकि नेगेटिव, अ, मतलब इन द सेंस इतना नहीं है, लेकिन मेरे जो, अ, इन्वेस्टमेंट फ्रेमवर्क है उसके हिसाब से नेगेटिव है कि यूएस में दोस्तों, यूएस और यूके में इनके टीवी चैनल्स हैं, लेकिन यूएस में इनको काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन देखने को मिलता है। क्यूवीसी नाम का एक, क्यूवीसी एक, अ, टीवी प्ले, प्लेयर है वहाँ पर, उसका मार्केट शेयर 93 या 92% के आसपास है। और बात करते हैं वीजीएल की, यानी कि वैभव ग्लोबल की, तो अराउंड 3% का मार्केट शेयर है। हालांकि पास्ट कुछ ईयर्स में इन्होंने अपना मार्केट शेयर गेन किया है अराउंड 1.5 से 3% का, लेकिन स्टिल आप देखेंगे तो मार्केट शेयर यूएस में काफ़ी कम है। साथ ही साथ यूएस में काफ़ी और कॉम्पिटिटर्स भी हैं, 4-5 कॉम्पिटिटर्स हैं, जिसकी वजह से यूएस में मुझे लगता है कि इनका जो, अ, ओवरऑल, अ, जो कंपटीशन है बहुत ज़्यादा है, जहाँ पर इनको ग्रो करने में थोड़ी मुश्किल होती है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों धीरे-धीरे ये ग्रो कर रहे हैं, ये अच्छी बात है, ठीक है। और साथ ही में अगर हम बात करें तो इन्होंने जर्मनी में एंट्री ली है, और अभी जर्मनी में एंट्री ली है तो इनकी इनिशियल कॉस्ट दोस्तों इनको ब्रेक, ब्रेक इवन आने में 3 साल लग जाएंगे, ऐसा मैनेजमेंट ने बोला है। तो वो एक मेरे हिसाब से नेगेटिव है, जिनकी वजह से इनके प्रॉफिटेबिलिटी में मार्जिन में प्रेशर आगे भी देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पर दोस्तों रिस्क और है, जैसे कि अमेज़न जैसे बड़े प्लेयर हैं दोस्तों, जिनकी वजह से मुझे लगता है कि ये जो, अ, ई टेलर्स हैं इनको दोस्तों नुकसान हो सकता है। अगर अमेज़न इस लाइन में उतर गया तो वो डिसरप्शन कर सकता है, एक मोट, ब्रांड मोट अमेज़न के पास है, वो उसको डिसरप्ट कर सकता है। साथ ही साथ पास्ट में इनके जो अ, ये, ये जो, अ, इनके दोस्तों ये जो हैं वैभव ग्लोबल के मैनेजिंग डायरेक्टर, इन पे दोस्तों पास्ट में एक इल्ज़ाम भी लगा था इनको दोस्तों, इन, you know, US जो अथॉरिटीज़ है उन्होंने दोस्तों यहाँ पर इनको चार्ज किया था ब्राइबरी के केस में, जहाँ पर कोई एक यूएस डेलीगेट था उसके साथ ये इनका कुछ ब्राइबरी का केस हुआ था, उसमें इनको चार्ज किया गया था, ठीक है। तो इसकी वजह से दोस्तों मुझे यहाँ पर थोड़ा सा मैनेजमेंट भी इतना अच्छा नहीं लगता। मैनेजमेंट में अगर एक बार इनको ब्राइबरी के केस में चार्ज किया गया है तो मेरा थोड़ा सा वहाँ पर कॉन्फिडेंस कम हो जाता है। ये मेरे पर्सनल रीजन है दोस्तों, हालांकि सुनील अग्रवाल अभी काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, लेकिन मैं अपने रीजंस बता रहा हूँ आपकी दोस्तों। यहाँ पर मैं बिल्कुल अन, मैं यहाँ पर दोस्तों अनबायस बता रहा हूँ। मुझे तो कंपनी का बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा लगता है, नीश बिजनेस में है, ग्रोथ पोटेंशियल काफ़ी अच्छा है। जर्मनी में इन्होंने एक्सपेंड किया है, जर्मनी में जब स्केल अप पूरा हो जाएगा तो मेरे ख्याल से ये यूरोप के दूसरे देशों में भी एक्सपेंड कर सकते हैं। और जो इनका, अ, एस्पिरेशन है वो दोस्तों मतलब अगले आने वाले 10 साल में ये कंपनी जो है ट्वेंटी एक्स जो है अपनी सेल्स को करने वाली है, ऐसा इनका मैनेजमेंट का है। तो बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा है, लेकिन अगर बात करें कंपटीशन की तो वो काफ़ी ज़्यादा है। सुनील अग्रवाल जो है इनके ऊपर एक पहले ब्राइबरी का केस लगा है, साथ ही साथ इनका कंपटीशन गोल्डियम के साथ है। गोल्डियम बेसिकली आर्टिफिशियल ज्वेलरी में है जो कि इनको काफ़ी अच्छा टक्कर देती है। राजेश एक्सपोर्ट्स की बात करें तो ये सारे दोस्तों एक फैक्टर्स हैं। तो यहाँ पर डेफिनेटली इसकी वजह से मैं थोड़ा दूर रहता हूँ। और स्टॉक के प्राइस में अगर हम बात करें तो काफ़ी ज़्यादा प्रेशर हमको देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर हम बात करें तो इनका कहना है मैनेजमेंट का, देख सकते हैं आप कि growth drivers remains intact, attractive and we continue to invest in products, channels to build a sustainable play market for long term growth and value creation for all stakeholders. तो लॉन्ग टर्म की दोस्तों यहाँ पर जो विजन है कंपनी का अच्छा है, तो अगर आप इसमें इन्वेस्टेड हैं तो इन्वेस्टेड रह सकते हैं। कंपनी का बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा है, फंडामेंटल्स काफ़ी अच्छे हैं, फाइनेंशियल्स काफ़ी अच्छे हैं। टेक्निकल चार्ट पे बात करें तो यहाँ पर दोस्तों टेक्निकल चार्ट पे काफ़ी वीक हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, अगर मैं आपको बताऊँ तो देखिए 200 डे मूविंग एवरेज से नीचे क्लोजिंग दी है, तो अब यहाँ पर मुझे लगता है कि ये स्टॉक थोड़ा सा वीक हो चुका है। शॉर्ट टर्म ट्रेंड इसका डाउन ट्रेंड का हो चुका है और 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे क्लोजिंग दी है, तो डेफिनेटली यहाँ पर दोस्तों बाइंग मैं आपको मना करूंगा, अभी मत कीजिए। एक बार इसको 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग देने दीजिए, अराउंड करीबी अगर यहाँ पर क्लोजिंग देता है 800 के ऊपर तो आप यहाँ पर बाइंग करके चल सकते हैं, फ्रेश बाय कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर बने हुए हैं तो होल्ड कीजिए, एवरेज ज़्यादा मत कीजिए इधर। अब एवरेज थोड़ा सा यहाँ पर थोड़ा सा मुझे लगता है कि अब रिस्की हो जाएगा, क्योंकि अब ये शॉर्ट टर्म डाउन ट्रेंड आ चुका है, तो वीकनेस आ चुकी है चार्ट में, स्टॉक में वीकनेस आ चुकी है, तो यहाँ पर और नीचे भी ये जा सकता है। तो एवरेज मत कीजिए, फ्रेश बाय मत कीजिए। आप यहाँ पर अगर बने हुए हैं तो बने रहिए। एक बार अब ये 800 के ऊपर जाता है या फिर 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग देता है, तब आप इसमें फ्रेश बाय कर सकते हैं। तो ये हो गया दूसरा। थर्ड है दोस्तों deepak nitrite, जिसके बारे में कल हमने बात करी थी कि आज स्टॉक के प्राइस में करेक्शन देखने को मिल सकता है। तो देखिए करीब करीब 7% के आसपास की करेक्शन है। तो आप दोस्तों इसको, मैंने जैसे कल भी बोला था, यहाँ पर इसको फ़ायदा उठा सकते हैं। यहाँ पर ये लॉन्ग टर्म की स्टोरी है, जहाँ पर बेसिक केमिकल्स में भी ये कंपनी है, स्पेशलिटी फाइन केमिकल में भी ये कंपनी है, फिनोलिक्स में भी है, एंड यहाँ पर परफॉर्मेंस केमिकल्स में भी है, जो कि एक हाई मार्जिन बिजनेस है। साथ ही साथ ये नई केमिस्ट्रीज में, नए प्लेटफॉर्म, नई, नई टेक्नोलॉजी में दोस्तों कदम रख रहे हैं। deepak nitrite की अगर बात करें तो ये कंपनी दोस्तों ज़बरदस्त है लॉन्ग टर्म के लिए, यहाँ पर कोई शक की बात नहीं है।
मार्जिन में डेफिनेटली प्रेशर देखने को मिला था बिकॉज जो इनपुट कॉस्ट इन्फ्लेशन है उसकी वजह से हर कंपनी में देखने को मिल रहा है। लेकिन आने वाले समय में यहाँ पर अगर बात करें तो कंपनी दोस्तों ग्रो होती रहेगी लगातार। अगर हम देखें तो यहाँ पर मैनेजमेंट का क्या कहना है, चलिए देखते हैं। जो दीपक मेहता है उनका कहना है कि going forward we will driven we will be driven by planned expansion initiatives across S B U, जो इनका बेसिक इंटरमीडिएट वाला वर्टिकल है, and tactical introduction of several downstream chemicals. तो सेवरल डाउनस्ट्रीम केमिकल्स का दोस्तों हमको यहाँ पर अनाउंसमेंट होता हुआ देखने को मिल सकता है फ्यूचर में। कॉम्प्लेक्स केमिकल प्लेटफॉर्म ये ऑलरेडी डेवलप कर चुके हैं, जहाँ पर हम बात करें क्लोरिनेशन की और फोटो क्लोरिनेशन की, उसके थ्रू ये नए एग्रोकेमिकल इंटरमीडिएट्स प्रोडक्ट जो है बना रहे हैं ऑलरेडी, तो उसका मार्जिन अच्छा होने वाला है। साथ ही साथ they are entering into newer solvents, will diversify और प्रोडक्ट portfolio, प्रोडक्ट portfolio को अपने डाइवर्सिफाई करेंगे, क्लाइंट बेस को अपने एक्सपेंड करने वाले हैं, increase the percentage of complex high margin product, तो हाई मार्जिन प्रोडक्ट्स में भी ये एंट्री लेंगे। तो दोस्तों ये देखिए deepak nitrite तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर अगर मेरे ख्याल से अपॉर्चुनिटी है, इसमें धीरे धीरे बाय करते रहिए और करेक्शन आता है करीब अगर ये 1900 के आसपास आता है तो मेरे ख्याल से एक ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी होगी इसमें निवेश करने की। तो आप इसमें धीरे धीरे बाय करते जाइए, SIP वे में इसमें इन्वेस्ट करते जाइए, कोई दिक्कत की बात यहाँ पर नहीं है। तो आई होप दोस्तों यहाँ पर ये तीनों stocks के रिगार्डिंग आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.